Used iPhone लेने का सोच रहे हो और कंफ्यूज हो कि क्या चीज़ें चेक करें, क्या ना चेक करें, क्योंकि आपको पता है यहाँ पे बहुत ज़्यादा फ्रॉड भी चलता है, कई बार नकली iPhone भी वहाँ पे मिल जाता है। तो क्या चीज़ें आपको चेक करनी चाहिए एक पुराना iPhone लेने से पहले, चाहे आप दुकान से ले रहे हो चाहे आप किसी बंदे से ले रहे हो, उसी के बारे में है आज की वीडियो। और ये वीडियो को मैं बहुत ही क्विक रखूंगा। सबसे पहली चीज, अगर आपको कोई भी बंदा फोन दे रहा है और वो बोल रहा है कि वो अब्रॉड से आया, चाहे वो किसी भी कंट्री से आया, तो सबसे पहली चीज जो आपको चेक करनी है वो ये चेक करना है कि आपका जो फोन है वो कंट्री लॉक तो नहीं है, वो अनलॉक्ड है या फिर नहीं। उसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स के अंदर। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको जाना है जनरल में। जनरल में जाने के बाद आपको जाना है अबाउट में, और अबाउट में जब आप नीचे स्क्रोल करोगे तो यहाँ पे आपको एक चीज दिखेगी, कैरियर लॉक। यहाँ पे नो सिम रिस्ट्रिक्शंस होना चाहिए। अगर यहाँ पे नो सिम रिस्ट्रिक्शंस नहीं है, मतलब वो किसी नेटवर्क के साथ लिया हुआ है, तो वहां पे कुछ सिम जो है उनको वो सपोर्ट नहीं करता है। कंट्री लॉक भी वहां पे लगा हुआ आपको दिख सकता है। तो जहां पे नो सिम रिस्ट्रिक्शन आपको दिख रहा है वही वाला फोन आपको लेना है, आपको लॉक्ड फोन बिल्कुल नहीं लेना है। तो इस चीज का खास ध्यान रखना है। जो लोग भी ग्लोबल फोन लेने का सोचते हैं या जो लोग अमेरिका से फोन मंगवाते हैं, तो आपको एक चीज का ख्याल रखना है कि एप्पल स्टोर से आपको फोन मंगवाना है, या जिन्होंने भी लिया उन्होंने एप्पल स्टोर से लिया। अगर उन्होंने AT&T से लिया, वेराइजन से लिया, तो चांसेस हैं कि वो कंट्री लॉक के साथ आएगा और वो फोन का आपको कोई भी फायदा नहीं है, क्योंकि आपका सिम उसके अंदर चलेगा ही नहीं। इसके बाद दूसरी चीज जो चेक करनी है, जो कि बहुत ही ऑब्वियस है, कि आपको सारे बटन जो है उनको चेक कर लेना है। आपका जो पावर बटन है, वॉल्यूम बटन है, रिंग स्विचर जो है, और अगर आप 15 ले रहे हो तो वहां पे आपको एक्शन बटन मिलता है। ये सारे बटन को आपको दबा के देख लेना है, चल रहे हैं नहीं चल रहे हैं। वाइब्रेशन वगैरह आपको चेक कर लेनी है। और एक चीज और, जो सिम का ट्रे है आपको वो निकाल लेनी है और उसके अंदर आपको कुछ इस तरीके से देखना है। ये जो आप पिक्चर देख रहे हो, अगर उसके अंदर कुछ इस तरीके का दिख रहा है जहां पे रेड रेड मार्किंग है, तो वहां पे आपको वाटर डैमेज वाला iPhone मिल रहा है। इस चीज का खास ख्याल आपको रखना है। आईफोन्स के अंदर एक लिक्विड कॉन्टैक्ट इंडिकेटर रहता है, तो अगर आपके फोन के अंदर पानी जाता है और उसके साथ रिएक्ट करता है उस केमिकल के साथ, तो वो रेड हो जाता है। तो अगर आपको वो रेड लाइन दिख रही है सिम ट्रे निकालने के बाद, तो आपको फोन नहीं लेना है। इसके बाद आपको फोन को कर लेना है अनलॉक और आपको देखना है कि फोन आपका एक्टिवेटेड है या फिर नहीं। अगर उन्होंने रीसेट किया हुआ तो उनको बोलो कि भाई एक बार मैं अपनी आईडी डाल के देखूंगा। अगर वो एक्टिवेट हो रहा है तभी आपको फोन लेना है। कई बार लोग क्या करते हैं, वो लॉक्ड फोन रहते हैं, वो लेके आ जाते हैं, या किसी का उसके ऊपर आईक्लाउड आईडी लगी हुई होती है, तो आपको फिर वो दे देते हैं। वो बोलते हैं नहीं भाई आप सेट कर लेना, हो जाएगा हो जाएगा। तो वो चीज में आपको नहीं पड़ना, आपको उनको जिससे भी आप ले रहे हो उनको बोलना है कि भाई मैं एक बार सेट करके देख रहा हूँ, अगर एक्टिवेट हो जाता है फोन तो आपको लेना है। उसके अलावा भी अगर आपको उन्होंने सेटअप करके दिया हुआ फोन, वो बोल रहे हैं चला के देख लो, तो आपको सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद जहां पे मेरा नाम लिखा हुआ वहीं पे किसी और का नाम अगर आपको लिखा हुआ दिख रहा है तो वहां पे आपको वो जो आईडी है वो लॉग आउट करवा देनी है। और आपने मेक श्योर करना है कि वहां पे किसी भी तरीके की आईक्लाउड आईडी ना हो, कोई भी वहां पे एप्पल आईडी जो है वो लॉग इन ना हो, तभी आपको वो फोन लेना है। क्योंकि कई बार ये जो फोन रहते हैं इनमें आईक्लाउड आईडी लगी हुई होती है और उसको तोड़ने का कोई भी तरीका नहीं होता, तो आपके पैसे जो है वो बेकार हो जाएंगे। बहुत तरीके के फ्रॉड चल रहे हैं, बहुत ही बेतुकी सी बातें लगती हैं, बट लोग ये चीजें जो है वो करते हैं। इसके बाद जो एक और चीज बहुत इंपॉर्टेंट रहती है कि आपको फेस आईडी जो है, फेस आईडी भी चेक कर लेनी है और टच आईडी जो है वो अच्छे से काम कर रही है या नहीं, इसको आपको चेक कर लेना है। और उसके बाद आपको जाना है कैमरा ऐप के अंदर और उसके बाद सारे जो कैमराज हैं आपको सारे कैमराज को वन बाय वन चलाकर देख लेना, चल रहे हैं नहीं चल रहे हैं, वीडियो बनाकर देख लेना, ऑडियो सुन लेना। और उसके बाद ऑडियो की बात आई है तो आपको कर लेनी है एक कॉल, और कॉल पे आप देख लेना आपको जो ऑडियो आ रही है वो सही आ रही है, सामने वाले को ऑडियो जा रही है वो सही है, नेटवर्क का भी उसी से आपको पता चल जाएगा। तो ये छोटी छोटी चीजें होती है जिनका आपको ख्याल रखना होता है जब आप एक Used iPhone लेते हो, क्योंकि आप काफी ज्यादा पैसे स्पेंड कर रहे हो तो आप नहीं चाहोगे कि आपको एक खराब चीज मिल जाए। और अगर आपको बॉक्स भी मिल रहा है तो बॉक्स के पीछे इस जगह पे आपको सीरियल नंबर मिल जाता है, I M E I मिल जाता है, या आपको आपके फोन के साथ मैच कर लेना है। तो उसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, और सेटिंग्स में जाने के बाद आपको जाना है जनरल में, और जनरल में आपको मिल जाएगा अबाउट सेक्शन। तो यहाँ पे अगर आप जाओगे तो यहाँ पे आपको सारी चीजें मिल जाएंगी, सीरियल नंबर, मॉडल नंबर, और अगर थोड़ा सा और नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आपको I M E I number जो है वो भी देखने को मिल जाएगा। तो जो बॉक्स के ऊपर नंबर है वो भी चेक कर लेना है, सेम कर लेना है। और इसके बाद आपको I M E I जो है वो चेक कर लेना है, और उसके लिए आपको जाना है गूगल के ऊपर, और गूगल के ऊपर आपको सर्च करना है I M E I checker, और वहां पे जो पहली वेबसाइट होगी उसको कर लेना है ओपन। और उसके बाद जैसे ही आप चेक पे क्लिक करोगे आपको सारी चीजें पता चल जाएंगी आपके फोन के बारे में कि ये कंट्री अनलॉक तो नहीं है। यहाँ पे आप देख रहे हो I M A ऊपर लिखा हुआ दिख रहा है, एक्टिवेशन स्टेटस एक्टिवेटेड है, वारंटी का क्या स्टेटस है, सारी चीजें यहीं से पता चल जाएंगी। स्टार्ट डेट कब है, कब आपने फोन लिया था, वो सारी चीजें यहाँ पे आपको बता रहा है। एस्टिमेटेड परचेज डेट क्या हो सकती है वो भी यहाँ पे दिख रहा है, और वारंटी कब एक्सपायर होने वाली है, एप्पल केयर है या नहीं, सारी चीजें आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। तो ये जो चीज है आपको डेफिनेटली करनी ही है अगर आप एक Used iPhone ले रहे हो, चाहे और कुछ करो ना करो, ये डेफिनेटली आपको चेक करना है। और इसके बाद आपको वारंटी अगर चेक और तरीके से भी करनी है तो आपको उसके लिए जाना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद अगर आप जनरल में जाते हो तो यहाँ पे एप्पल केयर एंड वारंटी है, यहाँ पे अगर आप टैप करते हो तो यहाँ से आपको आपके जो डिवाइसेस हैं उनका पता चल जाएगा। जैसे अभी आप पे देख रहे हो 21 सितंबर 2024 तक वारंटी है मेरे पास। और ये सब करने के बाद एक और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट जो चीज आपको करनी है, क्योंकि कई बार क्या होता है लोगों ने यहाँ पे बैटरी चेंज करवाई होती है, कैमरा खराब हो जाता है, कैमरा रिप्लेस, या फिर जो स्क्रीन है वो रिप्लेस करवाई होती है, तो उसका भी आपको पता चल जाएगा। एप्पल ने सारी चीजें पहले से ही सोची हुई है। तो अगर आप सेटिंग्स के अंदर आने के बाद जनरल में जाते हो और यहाँ पे आप जाते हो अबाउट में और यहाँ पे आप जाते हो लिमिटेड वारंटी में, तो यहाँ पे अभी आप देख रहे हो मेरा सारा कुछ जो है वो बिल्कुल सही है। बट अगर किसी ने यहाँ पे कोई थर्ड पार्टी से कोई फेक स्क्रीन वगैरह डलवाई है जो नकली है, एप्पल की ऑथोराइज वो स्क्रीन नहीं है, एप्पल से नहीं डलवाई है, तो वहां पे लिख के आ जाएगा अननोन पार्ट, तो उससे आपको पता चल जाएगा कि ये जो फोन है वो खुला हुआ है। और अगर उन्होंने एप्पल से ही बैटरी रिप्लेस करवाई है, स्क्रीन रिप्लेस करवाई है, या कैमरा में कोई भी फॉल्ट वगैरह था, कुछ भी चेंज करवाया, तो वहां पे लिख के आएगा जेन्युइन एप्पल पार्ट, जैसा अभी आप स्क्रीनशॉट के अंदर देख रहे हो। तो ये सारी चीजें जो है आपको चेक कर लेनी है। और यहाँ पे सेटिंग्स के अंदर है ही, तो हम चलते हैं बैटरी में, क्योंकि बैटरी जो है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। बैटरी के अंदर जब आप आ जाओगे आपको जाना है बैटरी हेल्थ में, और यहाँ पे जैसे अभी आप देख रहे हो 95%, तो अगर आपके फोन की बैटरी 80% से नीचे है तो डेफिनेटली आपको नहीं लेना है वो वाला फोन, क्योंकि वहां पे जो बैटरी है वो खराब है। अगर आपको वो फोन लेना ही है तो उनसे पहले बैटरी का प्राइस पता कर लेना कि एप्पल की ओरिजिनल कितने की है, और फिर उसी हिसाब से पैसे जो है कम कर देना उस फोन के, क्योंकि आपको बैटरी जो है वो रिप्लेस करवानी पड़ेगी। बट फिर भी मैं आपसे यही कहूंगा कि अगर आप यूज्ड फोन लेने का सोच रहे हो तो 90 से लेकर 95% के बीच में अगर हो तो एक अच्छा आपके लिए वो फ़ोन रहेगा। जैसे जैसे वो 80 परसेंट के पास आते जाती है बैटरी, उसकी जो बैटरी लाइफ है वो उतनी अच्छी नहीं रहती है, आपको रिप्लेस करवानी ही पड़ती है। तो बैटरी हेल्थ का डेफिनेटली आपको ध्यान रखना है। तो ये है कुछ चीजें जिनका आपको ख्याल रखना है अगर आप Used iPhone लेने का सोचो, चाहे वो पुराना आप दुकान से ले रहे हो या किसी बंदे से ले रहे हो, प्लीज आपको ख्याल रखना है। ये सारी चीजें आप लोग ध्यान में रखना है। इसके अलावा कुछ ऐप्स भी यहाँ पे आती हैं, जैसे एक डॉक्टर प्लस कर कर कुछ है, उस ऐप को अगर वो इंस्टॉल करने देता है बंदा जिससे आप ले रहे हो, तो वो ऐप जो है आपके लिए सारा डायग्नोस्टिक रन कर देते हैं और वहां पे आपको वन बाय वन वो सारी चीजें बता देगा। अगर कुछ भी फॉल्ट होगा तो आपको वहां पे प्रॉम्प्ट आ जाएगा उस ऐप के अंदर, बट वो एक लंबा प्रोसीजर आएगा, उतने में मजा। जितनी चीजें मैंने बताई हैं अगर आप इतना ही करते हो, I M I सही है, फोन पे कॉल आ रही है, बटन सारे ठीक है, बैटरी हेल्थ अच्छी है, तो I think अच्छा ही है सारा कुछ, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। इसके अलावा अगर कोई भी क्वेश्चन है Used iPhone लेने के बारे में तो प्लीज कॉमेंट करो और मुझे बताओ, जितना जल्दी होगा मैं रिप्लाई कर दूंगा। सबको रिप्लाई करता ही हूँ मैं यूट्यूब के ऊपर, और Instagram पे कर सकते हो मुझे फॉलो, मेरी आईडी है I am happy Aujla. Personal अगर डीएम करना चाहते हो तो वहां पे भी आप डीएम कर सकते हो, सबको मैं रिप्लाई करता ही हूँ। जो लोग पहले से फॉलो कर रहे हैं आप उनसे भी पूछ सकते हो। तो I am happy Aujla ID, चाहे आप Instagram पे मैसेज कर दो, चाहे आप यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में छोड़ दो, जो भी आपका क्वेश्चन है Used iPhone लेने के बारे में। एंड अगर ये वीडियो पसंद आई है और किसी भी तरीके से आपकी हेल्प हुई है तो लाइक एंड शेयर जरूर कर देना। चैनल पर नए हो तो कर दो सब्सक्राइब। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।